Unlock your success with Learn and Grow Better channel. Hello my dear students, how are you all? Welcome back to our channel. Kindly show your love, please like, share and subscribe the channel. So as you already know, अब हमने Chapter 2 already start कर दिया है। Chapter 2 यानी कि acid bases and salts science class 10th का ये टॉपिक है। बेसिकली इसमें हमने काफ़ी सारे शॉर्ट क्वेश्चन आंसर डिस्कस किए। बिल्कुल इसी तरीके से हमारे जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर है वो हम अपनी वीडियो के थ्रू कवर आउट करेंगे, ताकि चैप्टर की मेन अंडरस्टैंडिंग भी आपको समझ में आएगी, चैप्टर में क्या समझाया गया है वो धीरे-धीरे आपका क्लियर होगा और क्वेश्चंस को कैसे अप्लाई करना है, क्या कॉन्सेप्ट है, ये भी आपका क्लियर होगा। So are you ready to go? Let's get started. Question number 18, metal compound A reacts with dilute hydrochloric acid. तो जो जो इन्फॉर्मेशन आपको मिल रही है उसे लिखते चले जाना है। एक मेटल कंपाउंड है जिसका नाम क्या है, ए, और उसे किसके साथ रिएक्ट कराया गया, डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक के साथ रिएक्ट कराया गया। तो हम यहाँ पर लिख देंगे, जैसे मेटल कंपाउंड हो गया ए और उसे हम रिएक्ट कराएंगे किसके साथ, एच सी एल के साथ रिएक्ट कराएंगे। अब आगे देखो क्या स्टेटमेंट बोल रहे हैं, आ, टू प्रोड्यूस एफरवेसेंस। तो डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक के साथ रिएक्ट कराने के बाद एफरवेसेंस प्रोड्यूस हो रही है। एफरवेसेंस क्या होती है, बबल फॉर्मेशन। बहुत ज़्यादा बबल फॉर्मेशन होने लग जाए तो उसे हम कहते हैं एफरवेसेंस। जैसे आप पानी में जब इनो डालते हो तो कैसे बबल फॉर्मेशन होती है, झाग झाग ऊपर की ओर आने लगती है, इसे ही हम कहते हैं एफरवेसेंस। आगे देखते हैं, the gas evolve extinguishes a burning candle, यानी कि जो गैस निकलेगी जिसकी वजह से एफरवेसेंस प्रोड्यूस हो रहा है वो बर्निंग कैंडल को एक्सटिंग्विश कर सकती है, यानी कि बुझा देती है। बर्निंग कैंडल को क्या कर देती है, ब्लो ऑफ कर देती है। Write a balance chemical equation for the reaction if one of the compound is calcium chloride. एक कंपाउंड का नाम क्या बोल दिए जो प्रोडक्ट में बन रहा है वो है कैल्शियम क्लोराइड। तो ये आपकी कुछ इस तरीके से इक्वेशन हो गई और साथ ही साथ एक गैस इवॉल्व हो रही है। अब आपको बोला है कि आपको बताना है कि वो बैलेंस केमिकल इक्वेशन क्या होगी, वो कंपाउंड ए क्या होगा, मेटल कंपाउंड है, ध्यान रखना है। मेटल कंपाउंड ए क्या होगा और कौन सी गैस जो है इवॉल्व होगी। तो आपको ये ऑलरेडी पता है कि ऑक्सीजन गैस जो है बर्निंग के लिए हेल्पफुल है, तो कौन सी गैस जो है ब्लो ऑफ करने के लिए हेल्पफुल होगी, यानी कि बुझाने के काम आती है, तो ध्यान रखना है carbon dioxide gas. Carbon dioxide gas जो है ब्लो ऑफ करने के काम करती है, यानी कि बर्निंग कैंडल को एक्सटिंग्विश किसकी वजह से हुआ, कार्बन डाइऑक्साइड गैस के इवॉल्व होने की वजह से हुआ। तो यहाँ पर तो आपका क्लियर हो गया, यहाँ पर क्या आएगा आपका कार्बन डाइऑक्साइड। अब वो मेटल कंपाउंड ए क्या होगा, तो थोड़ा ध्यान से देखो, यहाँ पर कैल्शियम है, कैल्शियम और यहाँ पर गैस बन रही थी सी ओ टू। तो अब थोड़ा रिलेट कर कर आपको लिखना पड़ेगा कि यहाँ तो चलो सी एल है, यहाँ सी एल है, कैल्शियम क्लोराइड बन रहा है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर कुछ जो है कौन सा मेटल का कंपाउंड होगा, तो एक तो कैल्शियम तो होना ही है क्योंकि यही मेटल यूज़ हो रहा है। प्रोडक्ट को देखकर आपको थोड़ा आइडिया हो जाएगा कि क्या यूज़ कर रहे हैं। तो कंपाउंड ए जो है वो कौन से मेटल का है, कैल्शियम हमारा है। अब कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस हुई, यानी कि कहीं ना कहीं कैल्शियम कार्बोनेट जो है मेटल कंपाउंड रिएक्ट करता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ, जिसकी वजह से क्या बन रहा है, calcium chloride and carbon dioxide gas. तो आई होप आपको ये रिएक्शन अब क्लियर होगा। तो ध्यान से देखो, कैल्शियम कार्बोनेट जब हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्ट करेगा तो calcium chloride, carbon dioxide and water जो है इवॉल्व होता है। और अगर आप देखो कि क्या हर इक्वेशन को बैलेंस करना ज़रूरी है, अगर आप बैलेंसिंग बहुत जल्दी कर पा रहे हो तो ज़रूर कर कर शो करो, अदरवाइज़ कोई इशू नहीं है। अगर आपको इक्वेशन याद आ रही है कैसे कैसे करा था तो बस इक्वेशन लिख दो, कोई इशू नहीं है अगर आप बैलेंसिंग नहीं भी करते तो। बस आपको ये ध्यान होना चाहिए मेटल कंपाउंड ए क्या था, कौन सी गैस प्रोड्यूस हो रही है, ऐसे टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करना आना चाहिए। और इक्वेशंस कैसे लिखते हैं, left hand side, right hand side, reactant, product किस तरीके से लिखा जा रहा है, वो सब थोड़ा आपको सोचना पड़ेगा। तो ये आपका आंसर हो गया। Thanks for watching. Please like, share and subscribe the channel. Learn and grow better.